पिछले 24 घंटे से लगातार बारिश हो रही है इसके बावजूद हरिद्वार में कावण लेकर आने वाले शियुभक्तों का रेला लगा हुआ है जैसे पूरा देश उमर पड़ा है क्या बच्चे, क्या बुढ़े, इस्तरी, लड़के, लड़किया और नौजवान सभी शियुभक्ती में निकल पड़े है दुनिया की सबसे बड़ी धर्मिकी जिवन्त यात्रा के रूप में आप इसे देख सकते है सकारात्मक आस्था और विश्वास ही इस धर्म यात्रा को सकुषल संपन बनाती है दुनिया में जिस तरह आतंगवाद और कटरता बढ़ा है उन देशों और धर्मों के लिए इतनी बढ़ी हुई धर्मिक यात्रा का आयोजन करना असंभव है या सिर्फ भारत की धर्ती पर संभव हैं दोस्तों जिसकी जड़ो में हजारों वर्षों से चली आ रही सनातंध्रम की मानवता के मुल्टत्व समाईत है और ये जो प्रेम और सद्भाव आप यहाँ देख रहे हैं या सिर्फ और सिर्फ भारत में हो सकता है क्योंकि भारत वास्तों में अनेक्ता में एक्ता लिये हुए है ये दर्शाते हैं कि किस तरह हर इंसान एक दूसरे की सेवा करना चाहता है इसी प्रगार रूरकी से गुजरते हुए सभी आत्रियों का इस शहर के जितने भी समा सेवी हैं वो सभी शुभगतों की सेवा के लिए महादेव की भगतों की सेवा के लिए लगे हुए हैं दोस्तों ये वास्तों में आस्था का जन सैलाब है और अंत में इस भाव के साथ कि भगवान भोलेनात पूरी मानोजाती का कल्यान करें हर हर महादेव झाल